Hello, good evening students. How are you? Hope all of you are doing well. Myself Bhavani Singh Jadhav, the faculty of Biology and EVS, and I hereby welcome all of you on Exampur Teaching School. तो स्वागत है आप सभी का Exampur Teaching School पे, जहां पे आपकी आगामी super TET as well as आपकी DSSSB जैसी परीक्षाओं की जीए की करवाई जा रही है तैयारी। तो एक बार जरा जल्दी बता दीजिए आवाज़ वगैरह क्लियर है कि नहीं। साथ ही साथ जल्दी से आपके सेशन को शेयर कर दीजिए, ठीक है, ताकि आपका बेसिकली क्या किया जा सके, क्लास को आगे स्टार्ट किया जा सके, करे जाए कुछ नए क्वेश्चन, देखते हैं किसमें कितना है दम। विवेक सर की क्लास नहीं चलेगी क्या बेटा? वो विवेक सर ही बता सकते हैं, वो मैं नहीं बता सकता। तो आज हम पढ़ेंगे आपका जीए। नमस्कार, प्लीज कोई बताए रीजनिंग की क्लास कब होती है? रीजनिंग की होती है बेटा शाम में होती है। बाकी आपका होली के बाद एक और नया टाइम टेबल आपको मिल जाएगा। कैसे हैं आप सर? हम तो एकदम बढ़िया है, तुम बताओ तुम कैसी हो? सर क्या KVS PRT से भी एड वालों को बाहर कर दिया जाएगा क्या? आकांक्षा सिंह ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन केवीएस ने नहीं दी है, तो जब तक केवीएस ना दे ऐसी कोई इंफॉर्मेशन, अफवाहों से दूर रहें। सर ये नोटिफिकेशन क्यों नहीं आता है? यूट्यूब की तरफ से नहीं आता होगा, तुमको तो पता है ना, 9 बजे होती है, आ जाया करो चुपचाप से। चलिए तो एक बार जरा बता दीजिए आवाज वगैरह क्लियर है कि नहीं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, जय हिंद, जय भारत सभी को। यानी ऐसी आवाज निकालने वाले मेरे लाला, ओम प्रकाश को नहीं जानती तुम? अरे भैया मेरे को तो पढ़ाने से मतलब है। चलिए तो ऑल क्लियर, ऑल क्लियर। तो एक बार जल्दी से सेशन को शेयर कर दीजिए ताकि आज की क्लास को स्टार्ट किया जा सके, ठीक है। और let me tell you first of all one thing, ठीक है, थोड़ा सा मेरे सर में थोड़ा हेडेक है, तो 10 बजे वाली क्लास आपकी मैंने मंडे को शिफ्ट करवाई है। हाँ मैंने कहा एक क्लास तो ले लूं, जब तक मैं अपनी बांध लूं चोटी तब तक तुम क्लास को शेयर करो। ए, ए, आ गई। चलिए, विवेक सर की क्लास नहीं चलेगी क्या बेटा? विवेक सर जानते हैं वो, वो मैं नहीं बता सकता। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर पहला आपसे बोलता है कि जैव विविधता ह्रास का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? ग्लोबल वार्मिंग, जलवायु परिवर्तन, ओजोन रिक्तीकरण या फिर इनमें से कोई नहीं। हुकुम सिंह बिट्टू जी राम राम आपको भी। तो बताइए कि जैव विविधता जो है उसका, सर आप और कितने लंबे बाल करोगे? जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, ये तो लागू ही नहीं हो रहा इस पे है। ठीक है, कितने लंबे, रपंजल देखी है, रपंजल उसकी तरह कर लेते। जैव विविधता के ह्रास का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या है? नन। चलिए उमा शुक्ला नन बताते हुए। अब देखिए कायदे से जैव विविधता का ह्रास सबसे महत्वपूर्ण कारण जो जैव विविधता के ह्रास का होता है वो होता है loss of habitat due to over population. ठीक है, जैसे जैसे आपका बेसिकली क्या हो रहा है, ठीक है, जनसंख्या बढ़ रही है, ठीक है, ह्रास हो रही है आपकी, ठीक है, आपका आवास क्या हो रहा है, आवास का ह्रास हो रहा है। ठीक है, हमको रहने के लिए जगह चाहिए तो हमने कहा कि यार तेंदुए की जगह छीन ली। अब तेंदुआ क्या करे, जेरो तेंदुआ, क्योंकि भैया मोए भी जगह चाहिए, ठीक है, मोए भी दे दो जगह, मोए जगह दो। तो इसने क्या किया, शहरों पे अटैक करना चालू किया। ठीक है, तो सिटीज में आना चालू किया। आजकल आप सुनते होंगे कि शहर में तेंदुआ का हमला, जाने कहाँ से आ गया ये तेंदुआ। ठीक है, चुटीले सर को प्रणाम, ठीक है, प्रणाम बेटा। तो मेन जो कारण है वो होता है loss of habitat. But still ठीक है, जब जिस एग्जाम में ये क्वेश्चन आया था उसमें से आपको इन्हीं तीन ऑप्शन में से कोई एक चुनना था, नन ऑफ the above उन्होंने आंसर नहीं माना। हालांकि कायदे से इसका आंसर डी होना चाहिए, none of the above, but उस एग्जाम में तीन, इन तीन में से एक चुनना है, तो तीन में से आपका कौन सा होगा? ये तेंदुआ है या कीड़ा? अबे तेंदुआ है, मेरे हाथ में है ना, दिव्या भारती।
सफलता बैच में आज विवेक सर की क्लास होगी कि नहीं, अब ये नहीं पता बेटा, विवेक सर है भी नहीं अभी ऑफिस में, कहाँ से पूछ के बता दूं, कहीं मीटिंग में गए हैं वो। चलिए, तो answer to this question will be, इन तीन में से आपको जब चुनना पड़े तब आप लगाएंगे जलवायु परिवर्तन की जैसे जैसे आपका, ठीक है, जो सराउंडिंग्स है वो चेंज हो रही है, हर एनिमल बेसिकली आपका अडेप्ट नहीं कर पाता हर टाइप के एनवायरनमेंट को, तो धीरे धीरे आपकी क्या हो रही है, there is a loss of species, जातियां क्या हो रही है, चटकती जा रही है, हम लोग मटकते जा रहे हैं, ठीक है, और चुनाव झटकते जा रहे हैं, ठीक है, तो ऐसे ऐसे आपका धीरे धीरे आपका क्या हो रही है, जैव विविधता का ह्रास हो रही है। बट सबसे इंपॉर्टेंट रीजन जो होता है कायदे से वो होता है आपका लॉस ऑफ हैबिटाट, आवास के ह्रास हो रहे हैं धीरे धीरे, ओवर पॉपुलेशन जैसे बढ़ रही है वैसे आपका क्या हो रहा है, ठीक है, आवास खत्म करते जा रहे हैं हम। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका क्या, that is B, B will be the right answer. चलिए नेक्स्ट थिंग इज, कौन सा वर्णक पौधों को यूवी विकिरण क्षति से बचाता है, क्लोरोफिल, जेंथोफिल, कैरोटिनॉइड या फाइकोसाइनिन। ठीक है, आपके पौधे में, ठीक है, क्लोरोफिल के अलावा भी अन्य रंजक होते हैं, जैसे जेंथोफिल होता है, कैरोटिनॉइड होता है, फाइकोसाइनिन होता है। तो इनमें से कौन सा वो वर्णक है जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से बचाता है? सर जलवायु परिवर्तन से ही सारे कॉज क्रिएट होते हैं। नहीं बेटा, जलवायु परिवर्तन तो तब होगा ना जब जनसंख्या बढ़ेगी, और जनसंख्या तुम तो देख ही रही हो, तब पकेगा बढ़ रही है, ठीक है। कुछ नहीं समझ में आता हमको, हम क्या कर लेते, शादी कर लेते, दो बच्चा पैदा कर लेते, यूं का कुछ नहीं है यही कर लो, क्योंकि जीवन में नहीं है कुछ तो क्या करेंगे, शादी करेंगे, बच्चा पैदा करेंगे, यही है, इतनी मेंटलिटी हमारी। चलिए very good, answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर कि कौन सा वर्णक पौधों को यूवीकरण की क्षति से बचाता है। तो बेसिकली आपके पौधे में जो बचना होता है वो बेसिकली किसको बचना होता है, क्लोरोफिल को बचना होता है, ठीक है। ये क्लोरोफिल अगर डिस्ट्रॉय हो गया, अगर ये नष्ट हो गया, तो बेसिकली आपका ये पौधे क्या करेंगे, प्रकाश संश्लेषण नहीं कर पाएंगे। तो आपके पौधे के भीतर में पत्तियों में, जैसे कि ये जो क्लोरोफिल है, इसके चारों तरफ कईयों सारे वर्णक होते, सॉरी रंजक होते, ठीक है, कईयों सारे रंजक होते हैं, जेंथोफिल होता है, ठीक है आपका, ठीक है, कैरोटिनॉइड होता है। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है वो होता है आपका कैरोटिनॉइड। और कैरोटिनॉइड की खासियत ये होती है, ये फोटो ऑक्सीडेशन से बचाता है, फोटो ऑक्सीडेशन से, प्रकाश उपचयन से बचाता है, प्रकाश उपचयन से बचाता है। तो answer to this question will be C. इस प्रकार प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सी फॉर चंगू।
ठीक है, क्लियर है, क्लियर है सभी को? चलो आगे बढ़ते, आगे बढ़िए। ओजोन दिवस विश्व पर्यावरण दिवस से राष्ट्रीय प्रदूषण निवारण दिवस से क्रमशः मनाया जाता है। पांच जून सोलह कहाँ गया? पांच जून सोलह सितंबर इक्कीस अक्टूबर, पांच जून सोलह सितंबर दो दिसंबर, सोलह सितंबर पांच जून अट्ठाईस दिसंबर, सोलह सितंबर पांच जून दो दिसंबर। बलमा बेटा हम तो सरकारी टीचर कन्या से ही विवाह करेंगे, कर लियो बेटा अगर मिल जाए तो। तो बताइए कि आपका ozone day, world environmental day और नेशनल पॉल्यूशन प्रिवेंशन डे, ठीक है, नेशनल पॉल्यूशन प्रिवेंशन डे ये कब कब मनाया जाता है? चलिए answer to this question will be, देखिए ओजोन दिवस 16 सितंबर को बनता है, 16 सितंबर को, पर्यावरण दिवस 5 जून को बनता है, ठीक है। आपका विश्व पर्यावरण दिवस, सॉरी राष्ट्रीय प्रदूषण निवारण दिवस ये आपका हर साल 2 दिसंबर को बनाया जाता है। ऑप्शन में देखो ये कहा है 16 सितंबर पे, ये ए और बी तो गलत ही हो गए, 16 सितंबर 5 जून 28 दिसंबर ये भी गलत हो गया, D will be the right answer, ठीक है। तो 16 सितंबर 5 जून और 2 दिसंबर को आपका बनाया जाता है। ए कॉपी करने वालों, ए ए ए ए, ठीक है, और करो कॉपी और चलो भेड़ चाल। दो तीन लोग आंसर कहाँ कर देते, बाकी सब टिपोड़ों की तरह एकदम पीछे भागने लगते, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है that is आपका डी, डी, ठीक है, कि 16 सितंबर 5 जून और 2 दिसंबर को आपका बनाया जाता है क्या, राष्ट्रीय प्रदूषण निवारण दिवस। अच्छा, राष्ट्रीय प्रदूषण निवारण दिवस काहे बनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, ठीक है, तो काहे बनाते हैं हम? मेरा सही, बहुत बढ़िया, जिनका सही अच्छी बात है। तो काहे बनाते हैं हम, का जरूरत पड़ गई प्रदूषण दिवस मनाने की? लास्ट वाला देखे ही नहीं तो नाचो इसी बात पे।
रेखा वर्मा मेरे को पता नहीं, शायद Vivek sir out of the office है, किसी मीटिंग में गए होंगे, माइट बी पॉसिबल, इसलिए नहीं चल रही है। वेरी गुड। तो क्यों बनाया जाता है आपका? क्योंकि इसी 2 दिसंबर को, ठीक है, एक काली रात आई थी, एक ब्लैक फ्राइडे था, ठीक है, जिसे हम बोलते, ठीक है, जिसे हम बोलते हैं 1984 को भोपाल गैस त्रासदी। तो जो लोग भोपाल गैस त्रासदी में अपनी जान गंवा बैठे थे, उनकी याद में, ठीक है, उनकी याद में हम मनाते हैं 2 तारीख को, ठीक है, दैट इज 2 दिसंबर को आपका राष्ट्रीय प्रदूषण, ठीक है, निवारण दिवस। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, फेफड़ों के कैंसर का कारण होता है एस्बेस्टोस, कैल्शियम फ्लोराइड, सीमेंट कारखाने या फिर बॉक्साइट का खनन। 3 दिसंबर, 2 से 3 दिसंबर बोला जाता है बेटा। गुरुजी कुत्ते ज्यादा भौंक रहे हैं, क्या करूं? तू कुत्ते पे भौंक दे, भौंकना बंद हो जाएगा। एस्बेस्टोस, एस्बेस्टोस। <coughs> चलिए तो देखिए फेफड़ों के कैंसर का कारण क्या होता है। देखिए एस्बेस्टोस जनरली आपकी जो डिजीज कॉज करता है वो कॉज करता है क्या? फाइब्रोसिस, ठीक है, पल्मोनरी फाइब्रोसिस बोलते हैं इसे, ठीक है। इसमें आपकी जो फेफड़ों की ऊतक होती है वो हार्ड हो जाती है, जिसकी वजह से सांस लेने में आपको क्या होती है, दिक्कत होती है। तो फेफड़ों के कैंसर का मेजर जो का वो रहता है, सीमेंट कारखाने में कईयों ऐसे सारे प्रदूषक निकलते हैं, ठीक है, जो सीमेंट फैक्ट्री में कार्य करते हैं लोग, कईयों ऐसे सारे प्रदूषक निकलते हैं जो कि आपका बेसिकली क्या कर सकते हैं, लंग कैंसर कॉज कर सकते हैं। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा C. Sir guide for KVS, ठीक है बेटा करेंगे इस, उस पर भी वीडियो बनाएंगे सनी सर, टेंशन मत लो, ठीक है। तो आंसर अभी पढ़ो, जो पढ़ रहे हो ना अभी से ही तैयारी करते चलो, केवीएस में भी जी आएगी। तो answer to this question will be C, cement factory. चलिए नेक्स्ट थिंग इज मेलानिन किससे बचाता है? यूवी किरणों से, दृश्य किरणों से, इंफ्रा लाल किरणों से, या फिर अवरक्त किरणें भी बोलते हैं, या फिर एक्सरे से। Good evening, good evening. Cigarette पीने से सही हो जाता, बिल्कुल पंखुड़ी यादव, ऐसा सही चकाचक, ठीक है, कि जो जो पीता है ना सिगरेट वो थोड़े दिन बाद ऐसे आता है, ये है मुकेश, ये है मुकेश, ठीक है। तो क्या पहले मैं बहुत गुटखा और तंबाकू खाया करता था, सिगरेट पिया करता था, अफसोस डॉक्टर मुकेश को बचा नहीं पाए।
ठीक है, ऐसा आ जाता है। चलिए वेरी गुड। तो बेसिकली आपका मेलानिन किससे बचाता है? मेलानिन आपका जो है यूवी रेडिएशन से, जो बेसिकली अल्ट्रावायलेट बी रेडिएशन है मेनली, इनसे आपकी प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। मेलानिन क्या है? ये एक प्रोटीन है जो कि हमारी स्किन की, ठीक है, सेल्स बनाती है, जिनको हम बोलते हैं melanocyte. Under the influence of sun rays ये आपका मेलानिन का प्रोडक्शन करती है, और जितना ज्यादा मेलानिन होगा उतना ज्यादा आपका बॉडी रंग कैसा हो जाएगा? काला। तो अपन बन जाएंगे कल्लू कल्लन कालिया, ठीक है। अपन क्या बनेंगे? कल्लू कल्लन कालिया, ठीक है। तो ऐसे लोग जो होते हैं जो कल्लू कल्लन कालिया मेरे जैसे, ठीक है, इनको बहुत सारे लोग चिढ़ाते हैं, ये तू तो कितना कल्लू है, तू कितना काला, काले कलूटे, साला हमारे कॉलोनी का काला कुत्ता तेरे से ज्यादा सुंदर है, ऐसे बहुत सारे लोग चिढ़ाते हैं इन्हें, ठीक है। तो कोई बात नहीं, देखो भाई आज का टाइम का है, का है टिट फॉर टेट, जैसे को तैसा। अगली बार कोई चिढ़ाए तू कल्लू कल्लन कालिया, तुम बोल देना तू तो मरेगा, बोलते काय से मरेगा, ये के कैंसर होता है भाई, ज्यादा गोरे लोगों को ना जल्दी चांसेस होते हैं कैंसर के। तो this colour saves us from, ठीक है, 7 different types of cancer. There are 52 different types of cancer, but it can give you protection from the 7 different types of cancer. That doesn't mean कि काले लोगों को कैंसर नहीं होता, अदर कैंसर्स हो सकते हैं, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर है दैट इज यूवी किरणें, ठीक है। तो यूवी किरणों से आपका बचाता है, ठीक है। तो अगली बार सर आप ऐसे क्यों कहते हो गोरे लोगों को हमेशा गोरे लोग चिढ़ाते? देखो पहली चीज तो काले लोग जो भी है मेरी तरह काले, काले लोग जो भी है मेरी तरह, ठीक है, काले लोगों को क्या टेंशन कम होती है, ठीक है। क्यों? एक तो क्रीम से गोरे नहीं होने वाले, क्रीम का खर्चा बचना, ठीक है। दूसरी चीज वैसे ही हमारी शकल काली है, ठीक है, इस पे पिंपल पड़े चाहे डिम्पल पड़े तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई घूरने नहीं वाला, ठीक है। गोरे लोगों पैसा बहुत खर्च होता है, ये फैक्टर वो फैक्टर फलाना फैक्टर ढिंका फैक्टर। यूवीसी बेटा यूवीसी नहीं आती, जीएस एक्सप्रेस यूवीसी एटमॉस्फेयर में सबसे खतरनाक है, ये आपकी नहीं आती है, ठीक है। काले कलूटे बैंगन लूटे, बहुत बढ़िया।
चलो, तो गाना भी सुना होगा, धूप में निकला न कर रूप की रानी, ठीक है, मेलानिन ज्यादा ना बढ़ जाए। निम्न में से कौन प्रदूषित जल में अनुपस्थित होता है? हाइड्रिला, जलकुंभी, स्टोन फ्लाई का लार्वा, नीला हरा शैवाल। बताइए। लेट्स स्टडी, ठीक है, this class can work for आपका केवीएस टू, तो आप पढ़ना चालू करें यहां से, टेंशन मत ले। सर आपका नाम बोरो है, हैं जी कौन सा है? सर कलुओं को सरकारी नौकरी लग गई तो, तो पहले ब्याह हो जाएगा उसका गोरे से। सर होली का क्या प्रोग्राम है? <laughs> ब्लेंडर प्राइड या भैया अपन प्राइड और ब्लेंडर ये सब नहीं करते, घर जा रहे हैं, घर पे बनाएंगे होली। चलिए, तो कौन सी चीज आपकी नहीं देखने को मिलेगी प्रदूषित जल में? देखिए, अगर आपके पानी में, ठीक है, हाइड्रिला उग रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली आपके पानी के अंदर CO2 कंसंट्रेशन, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज्यादा है। अगर आपके पानी में जलकुंभी उग रही है तो मोस्ट प्रोबेबली ये क्या है, एक्सोटिक स्पीशीज है, बाहर से लाई गई स्पीशीज है, और ये पानी का डीओ को कम करेगी, घुलित ऑक्सीजन को क्या कर देगी, घुलित ऑक्सीजन को कम कर देगी, ठीक है। अगर आपके पानी में नीली हरित शैवाल लग रही है तो मोस्ट प्रोबेबली आपके पानी के अंदर नाइट्रेट और फॉस्फेट जैसे मिनरल्स क्या है, ज्यादा है, तो ये भी पानी कैसा है, प्रदूषित है, ठीक है। बट स्टोन फ्लाई, ठीक है, ये अपना जो अंडा देती है ये साफ पानी में ही दे पाती है जिसमें आपका ऑप्टिमम कंसंट्रेशन हो किसकी, ऑक्सीजन की। तो ये आपकी प्रदूषित जल में देखने को नहीं मिलेगी, ये आपका, ठीक है, फ्रेश वाटर्स में देखने को मिलेगी। तो answer to this question will be C, इस प्रश्न का उत्तर होगा सी। सर कन्या काली भी हो, ठीक है, चलेगी, बट सरकारी टीचर हो। हाँ बेटा, एक गाना भी आया था, ठीक है बलमा, ठीक है, एक गाना भी आया था कि गोरी हो या काली हो कोई भी चलेगी, पर वो पैसे वाली हो तो ही चलेगी, मुझको क्या वो साड़ी पहने या पहने पतलून, अफला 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 तू। चलो, तो answer to this question will be C. Clear है? तो सी इसका क्या है, सही उत्तर है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे चलते, अगले प्रश्न पे चलते। एस्चेरिचिया कोलाई का उपयोग जल के प्रदूषण को निर्धारित करने के लिए एक संकेतक जीव के रूप में किया जाता है। औद्योगिक अपशिष्ट में, जलीय पौधों के पराग में, ठीक है, भारी धातु में या मल पदार्थ में।
सर मेरा जूनियर में 79 है, 105 है, जूनियर में 79 है, आगे क्या करूं? सोनू सदाबहार, ठीक है, आप बेसिकली एक तो काम करें कि आने वाले CTET का पेपर सेकंड की तैयारी करें, कोर्स केवल प्राइमरी पढ़ा के लाइफ नहीं निकलती, थोड़ा हायर लेवल को पढ़ा, ठीक है। और प्राइमरी से रिलेटेड अभी सुपर टेट प्राइमरी आएगा, उसकी तैयारी करें। चलिए सर जी मेरा कमेंट नहीं देखे, दिव्या भारती बहुत जल्दी से निकल गया, बिहार की धरती से प्रणाम, आपको भी प्रणाम। चलिए, तो ई कोलाई आपका बेसिकली ऐसे पानी में उगता है जो कि बेसिकली कैसा रहता है, ठीक है, सीवेज वाटर, जो मलित जल रहता है, मलित जल, इसमें आपकी ज्यादा कंसंट्रेशन देखी जाती है क्या, ठीक है, ई कोलाई की। और इस पानी का बीओडी भी क्या मिलेगा, सबसे ज्यादा मिलेगा। बीओडी में सबसे पहले जो बैक्टीरिया चेक किया जाता है बीओडी टेस्ट में, वो यही चेक किया जाता है, that is Escherichia coli, ठीक है। तो answer to this question will be D, ठीक है। तो मलित जल, ठीक है, ये वही जल है जो आप लोग बैठ के, ठीक है, आप लोग मतलब आप लोग नहीं, हम में से ही हमारे जैसे कुछ भाई बंद होते हैं जो ऐसे लेके, ठीक है, ऐसे लेके बैठ जाते हैं यहाँ पे, ठीक है, यहाँ लोटा है, ठीक है, यहाँ नदी बह रही है, यहाँ पर नहर है, यहाँ पर आपका बेसिकली कोई तालाब फलाब है, ठीक है। तो इस जल को अपन बोल देते हैं मलित जल, ठीक है। तो answer to this question will be D, ठीक है। तो बहुत सारे लोग बैठ जाते हैं लुटिया लेके। चलिए अगला क्वेश्चन, फ्लोराइड प्रदूषण मुख्य रूप से प्रभावित करता है दांत को, किडनी को, मस्तिष्क को या फिर दिल को? जल्दी बताए बेटा। कविता मिश्रा सबसे कम रहेगी, ठीक है, मोस्ट प्रोबेबल या तो सिंगल की नाइन नाइन रहेगी, कॉम्बो होगा तो चौदह सौ समथिंग रहेगी। तो वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है। तो अगर आप ऐसा पानी पी रहे हैं जिस पानी के अंदर फ्लोराइड क्या है, बहुत ज्यादा है, बढ़ा हुआ है फ्लोराइड, तो इससे होगा क्या, आपके जो जो दांत है ये वाला, ठीक है, ये पहले तो पीले पड़ना चालू होंगे, तो तुम्हें सोने की दांत की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे दांत सोने जैसे चमकेंगे। इस कंडीशन को हम बोलते हैं क्या, फ्लोरोसिस, फ्लोरोसिस। दूसरी चीज, आपकी हड्डियां क्या हो जाएंगी, विकृत हो जाएंगी, फ्लोरोसिस।
ठीक है, आपकी हड्डियां जो है वो आपकी कैसी कमजोर पड़ने लग जाएगी। तो answer to this question will be A. But अगर ये कम हो गया फ्लोराइड तो आपको डेंटल केरीज, दांतों में गलन होने लगी। इंडस्ट्रियल ट्रीटमेंट में इकोलाई यूज होता है ना सर? हाँ बिल्कुल होता है, बट ज्यादा किसमें देखने को मिलेगा? बेसिकली आपका सीवेज वाटर में। चलिए, तो answer to this question will be A. Next thing is, निम्नलिखित में से कौन प्रदूषक के साथ साथ संरक्षक भी है? ठीक है, आपका which of the following is pollutant as well as protectant, ठीक है, सीओ ओजोन, ठीक है, और आपका सीएफसी या फिर पेन। मेरे कमेंट क्यों नहीं जा रहे? जा तो रहे हैं, और कैसे जाएंगे? नहीं बेटा दिव्या भारती, काले लोगों का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है, इम्यून सिस्टम का इससे कोई रिलेशन नहीं है। The concept of immunity is, let me tell you, ठीक है, लेट मी एक्सप्लेन, आज तुम्हें इम्यूनिटी समझाते नहीं, ये रहा देखो, हमारी बॉडी में कईयों सारी कोशिकाएं डब्ल्यूबीसी में जो इम्यूनिटी बनाती है, पहली चीज तो ये समझो। अब इम्यूनिटी किस पर डिपेंड करती है? नंबर वन जेनेटिक्स, अनुवांशिकी। नंबर टू एक्सपोजर, कितना आपने एक्सपोजर लिया है। एक्सपोजर से क्या मतलब है? देखो सपोज करो जैसे कि मैं दारू नहीं पीता है, मैं दारू नहीं पीता, बट एक दिन मेरा दोस्त, जैसे आज शनिवार रात है, एक दिन मैं घर पहुंचा, ठीक है, दोस्त आ गए, चाहे आ गए, आज तो भाई पीनी पड़ेगी, ए, ए, एक, एक छोटा सा, मैंने कहा भाई नहीं पीता, ए, ए, एक चोट चुन्ना सा पैक, तेरे भाई की दोस्ती का वास्ता। भाई पहली दारू दोस्ती के वास्ते में ही पिलाई जाती है, पहली दारू पहली से। मैं कहा भाई नहीं पीनी, या फिर आपको बोला जाता है कि तू है ही नहीं,
ये हो गया, अरे यार ए, ए, एक जोड़ा छोटा सा पी ले यार, ते कैसा राजपूत है यार तू, मतलब राजपूत तो यार ऐसे कर देते, ऐसे पी लेते।
मैं भाई नहीं पीता यार, इसमें राजपूत वाली है।
एक, एक भाई दोस्ती नहीं, दोस्ती दोस्ती
जबरदस्ती का उसने क्या किया, अब ये दारू है, ये पहली बार मेरी बॉडी में आ रही है फॉर द फर्स्ट टाइम। वो गया एक और बनाओ, मैंने कहा नहीं भाई एक की बात हुई थी। अब ये पहली बार मेरी बॉडी में जब आई, ठीक है, when this thing comes first time in my body it will start reacting, ये अपना रिएक्शन दिखाएगी। इसलिए थोड़ी देर बाद में मेरे को देखो भाई एक और बनाओ, नहीं बस हो, हो गए, हो गए, ठीक है। फिर एक बार ऐसा फिर से हुआ, ठीक है, देखो मैं कि भाई मैं पीता ही नहीं, अरे यार उस दिन तो पी लिया, वो तो दोस्ती, अब आज दोस्त नहीं है, जबरदस्ती का इसने फिर से कईयों दिन बाद
भाई आज तो पैक बनेगा,
तो ये दूसरी बार हो गया। अब मेरे को खुद पसंद आने लगी, तो एक दिन ये क्या, एक पैक की जगह जब मैंने ये लिया खुद से तो ये चढ़ी नहीं, बट जब मैंने दूसरा पैक लिया हल्की सी ये हिट कर गई है। फिर मैं दो पैक के लिए आदी हो गया। फिर एक टाइम तो क्या हुआ, चढ़ नहीं रही, बेकार दारू, क्या दारू लाए हो बे, कितनी बेकार दारू है, चढ़ी नहीं रही, ठीक है। मतलब बॉडी क्या हो गई, उसके अडेप्ट कर गई। तो this adaptation of the body related to some foreign particle is known as immunity. इसको हम बोलते हैं प्रतिरोधी क्षमता। इसका काले गोरे होने से कोई मतलब नहीं है, समझ में आया, ठीक है। और ऐसा ही होता है आपका जब आप सिगरेट पहली बार पीते हो तो आपको खांसी आती है। चलिए, तो answer to this question will be ozone. Ozone दो टाइप की है, बैड ओजोन आपकी प्रदूषक की तरह काम करती है, गुड ओजोन जो कि आपकी स्ट्रेटोस्फीयर में होती है आपकी प्रोटेक्शन की तरह काम करती है। चलो next thing is Allium cepa, Zea mays, Saccharum officinarum, Triticum aestivum और मेडिकागो सटाइवा प्राकृतिक प्रदूषकों को अवशोषित करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक इनके द्वारा अवशोषित किया जाता है? CO2, CO, NO2 या SO। Plants like Allium cepa, Zea mays, Saccharum officinarum, Triticum aestivum and Medicago sativa absorb the natural pollutant. Which of the following pollutant is absorbed by these? बताओ कि ये जो सारे प्लांट है, ठीक है, ये जो सारे प्लांट है ये कौन सा प्रदूषक एब्जॉर्ब करते हैं? तो NO2, SO बहुत सारे आंसर आ रहे हैं, ठीक है, बट एग्जैक्ट नहीं आ रहा।
चलिए एसओ, देखो पहली चीज तो ये तो होगा नहीं, एसओ एसओ तो होगा नहीं, क्यों? एसओ टू होता है, एसओ नहीं होता, ठीक है। लगता है पीते हो सर, नहीं नहीं मैं नहीं पीता, ये गलत बात है। चलिए तो कौन सी चीज एब्जॉर्ब करेंगे ये, ठीक है, ये बेसिकली आपकी कार्बन डाइऑक्साइड की कंसंट्रेशन को कम करने का काम करते हैं। हालांकि एलियम सेपा जो है, जैसे कि आप एलियम सेपा क्या होता है, प्याज, ये आपका सल्फर डाइऑक्साइड को कम अमाउंट को भी कम करने में काम करता है, ठीक है। एसओ नहीं होता बेटा, एसओ टू होता है, एसओ कुछ नहीं होता, SO is not any type of pollutant. TGT science का भी बैच कब लॉन्च होगा? जल्द ही पूजा पूजा। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, आंधी का क्या कारण होता है, ठीक है। विंड इज कॉज्ड बाय पृथ्वी का घूर्णन, ठीक है, पृथ्वी की क्रांति है, क्रांति परिक्रमण, ठीक है, डिफरेंस इन एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर या डिफरेंस इन एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। चलो तो देखो सबसे पहले आपकी जो विंड होती है ना, विंड जिसको अपन एयर बोलते हैं, एयर की स्पीड अलग अलग चीज अलग अलग बताती है। अगर ये स्पीड एयर की जीरो से 25 किलोमीटर पर आवर चल रही है तो इस एयर को अपन बोलते हैं ब्रीज, इस वायु को अपन बोलते हैं क्या, हवाएं, ठीक है। ये गर्म हो सकती है, ठंडी हो सकती है, hot breeze and the cold breeze, ठीक है। The speed should be zero to twenty five kilometre per hour. अगर ये 25 टू, ठीक है, नहीं 25 टू, हाँ 25 टू 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल रही है, ठीक है, तो ये आपकी बोली जाती है विंड, इसको अपन बोलते हैं अंधड़ या फिर आंधी। और अगर ये आपका 80 से, ठीक है, फिर तो आपका 400 समथिंग किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल रही है, तो यही चीज आपकी बोले जाते हैं क्या, स्ट्रॉम, तूफान, ठीक है। ये सारी स्पीड मेजर करी जाती है एक डिवाइस से जिसको हम बोलते हैं एनीमोमीटर, ठीक है। तो बताइए आंधी का कारण होता है पृथ्वी का घूर्णन, ठीक है, पृथ्वी का परिक्रमण, वायुमंडलीय तापमान में अंतर या फिर आपका वायुमंडलीय दबाव में अंतर। तो it is due to the difference in the air pressure, ठीक है। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में आपका डिफरेंस जब आता है तब आपका क्रिएट होती है उससे क्या, wind. Very good very good very good, Shaista Shash, low pressure area में साइक्लोन आता है, बहुत बढ़िया। तो answer to this question will be D. Next question is, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से, ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है?
क्षोभ मंडल में होता है। वेरी गुड, चलिए वेरी गुड, ठीक है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे बड़ा है वो है एशिया, दूसरा सबसे बड़ा वो है अफ्रीका, और सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा बता दो जल्दी से। ठीक है, वेरी गुड, ऑस्ट्रेलिया। कौन बोल रहा है कि बेटा पहला अफ्रीका है दूसरा आपका एशिया? बेटा एशिया पहला है दूसरा अफ्रीका है। इतना बड़ा रीजन नहीं देखी हो तुम आओ, एशिया, ठीक है, रसिया, फसिया, यूरेशिया, ठीक है, यूक्रेन, यूक्रेन, चाइना, पाइना, इंडिया, इतना बड़ा एशिया है, जापान, जापान सब, ठीक है। तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर क्या है? बी। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, अफ्रीका का उच्चतम बिंदु है, ठीक है, the highest point of Africa is Mount Everest, Mount Kilimanjaro, Mount McKinley या फिर एल्सवर्थ माउंट, बताइए। तो वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखिए माउंट एवरेस्ट कहां पे है? ठीक है, ये आपका एशिया में, ठीक है। माउंट किलिमंजारो ये आपका कहां है? अफ्रीका में, ठीक है। माउंट मैकिनले ये आपकी दिनाली की चोटी है, दिनाली आपका किधर आता है? ठीक है, नॉर्थ अमेरिका में, उत्तरी अमेरिका में, ठीक है। और एल्सवर्थ माउंट ये आपका कहां पे है? ठीक है, that is located in our, क्या बोलते हैं उसको, ठंडा वाला क्या है अपना, ठंडा वाला कौन सा वो है, अरे वो जो सबसे ठंडा है, पांचवें नंबर पे है, सबसे बड़ा कौन सा है महाद्वीप, सबसे ठंडा कौन है? वो नीचे है जहां पे रिसर्च सेंटर भी है भारत वगैरह के, क्या नाम है उसका?
एंटार्क्टिका, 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 ठीक है, तो एंटार्क्टिका विल बी द, तो इसका सही आंसर है B, Mount Kilimanjaro. Next thing is, Hind महासागर में सबसे गहरा स्थान कौन सा है और धरती का सबसे गहरा स्थान कौन सा है बताए? तो हिंद महासागर का सबसे गहरा स्थान कौन सा है? ठीक है, that is Vostok, Sunda trench, Isle trench या फिर संडे टेन, संडे ट्रेंच। हाँ, एंटार्क्टिका, एंटार्क्टिका, किलिमंजारो तंजानिया में, वेरी गुड, ठीक है, तो वेरी गुड, वेरी गुड, ठीक है, तो सुंडा ट्रेंच आपका, ठीक है, हिंद महासागर का सबसे गहरा स्थान है। और धरती का सबसे गहरा स्थान कौन सा है जो प्रशांत महासागर में है, क्या नाम है? ठीक है, that very good, Mariana Trench, केवल तीन लोग ही जा पाए हैं अभी तक, मैरियाना ट्रेंच, ठीक है, तो answer to this question will be B. Next thing is, California में जो डेथ वैली है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? प्रदूषित क्षेत्र है, सबसे गर्म क्षेत्र, कठोर क्षेत्र है या फिर ज्वालामुखी क्षेत्र है? तो बताइए कि आपका जो कैलिफोर्निया यूएसए में एक घाटी है जिसको अपन बोलते हैं डेथ वैली, है ना, ठीक है, ये एक आपका क्या है, डिजर्ट है, ठीक है, रेगिस्तान है, ये किस लिए फेमस है? ठीक है, तो very good, it is the hottest desert, सबसे गर्म। जैसे भारत में गर्म रेगिस्तान की बात करें तो थार आता है, तो सबसे गर्म रेगिस्तान पूरे विश्व का जो है that is Death Valley. Answer to this question will be the hottest area, सबसे गर्म रेगिस्तान, ठीक है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या फिर से सही है या फिर है, ठीक है। पौधे सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा को कार्बोहाइड्रेट के रूप में संग्रहित भोजन में परिवर्तित करते, पौधों में क्लोरोफिल होता है, पादप कोशिका में कोशिका भित्ति नहीं होती। केवल पहला सही कथन सही है, केवल फर्स्ट और सेकंड सही है, केवल फर्स्ट और थर्ड सही है, या फिर सब सही है, ठीक है। नाचो टकला, कौन है टकला?
तो बताओ कि निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? पौधे सूर्य के प्रकाश से ऊर्जा को कार्बोहाइड्रेट के रूप में संग्रहित भोजन में परिवर्तित करते हैं। पौधों में क्लोरोफिल होता है, ठीक है, पादप कोशिकाओं में कोशिका भित्ति नहीं मिलती, या फिर सभी सही है। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? देखिए, पौधे सूर्य के प्रकाश को क्या करते हैं, ठीक है, सनलाइट को मतलब लाइव केमिकल एनर्जी में चेंज कर देते हैं, ठीक है, और आपका फूड स्टोर करते हैं किस फॉर्म में, कार्बोहाइड्रेट में। ये बिल्कुल सही बात है, ग्लूकोज इकट्ठा होता है और ये ग्लूकोज स्टार्च में चेंज हो जाता है, ठीक है। पौधों में क्लोरोफिल होता है, ये भी सही बात है, ठीक है। क्लोरोफिल आपका क्या करता है, बेसिकली आपका मदद करता है इसकी रिएक्शंस को चलाने में, फोटोसिंथेसिस की। Plant cell do not have cell wall, कोशिका भित्ति नहीं होती, ये बिल्कुल गलत बात है। पादप कोशिका में कोशिका भित्ति होती है और सेलुलोज की बनी होती है, सेलुलोज एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है। तो answer to this question will be first और सेकंड सही है, तो B will be the right answer. तो बी आपका क्या है, सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़े तो अगला प्रश्न बोल रहा है, चलती बस में एक यात्री, ठीक है, एक बस चल रही थी, पी पी पी, ठीक है, चल रही थी, एकदम से ब्रेक लगा, ठीक है, सारे आदमी एकदम से आगे धचका खा के आते हैं, ठीक है। यह समझाया गया किसके द्वारा, न्यूटन के पहले नियम के अनुसार, न्यूटन के दूसरे नियम के अनुसार, न्यूटन के तीसरे नियम के अनुसार या संवेग के संरक्षण के सिद्धांत से। बताइए। हेलो बेटा Jamshed Khan, third law of Newton, अच्छा बहुत बढ़िया, बहुत चकाचक है, ठीक है। तो जब आप बस में बैठे हुए थे, ठीक है, ठीक है, तो that is P P P P, और एकदम से जो झटका लगता है, this is known as the first law of motion, ठीक है, और ये न्यूटन का पहला नियम होता है, ठीक है, मोशन का फर्स्ट नियम होता है, इसी को आप लॉ ऑफ इनर्शिया के रूप में भी जानते हैं। काहे तुम पगला रहे हो, कितनी बार तुमने न्यूटन के लॉ पढ़े होंगे फिर भी कंफ्यूज हो। थर्ड लॉ रहता है to every action there is equal and opposite reaction. Inertia का सिद्धांत नहीं पढ़ा तुम लोगों ने, ठीक है, कि कोई भी वस्तु अगर रेस्ट में है, ठीक है, और वो मतलब किसी मूविंग ऑब्जेक्ट में, तो अगर एकदम से कुछ भी होता है तो उस पर क्या लगता है, फोर्स लगता है। चलिए, तो answer to this question will be first. चलिए, निम्नलिखित में, ए ए कहां भाग रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव त्वचा से सांस लेता है, सांप लेता है, केंचुआ लेता है, बंदर लेते है या इंसान लेते? बताओ। जड़त्व का नियम, वेरी गुड, इनर्शिया।
सर आ जाओ मुर्गा खा लो। नहीं भाई आप खाओ, ठीक है, खाते खाते पढ़ रहे हो, ये बहुत बढ़िया बात है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो कौन सा जीव आपका त्वचा से सांस लेता है? देखिए अगर कोई भी त्वचा से सांस ले रहा है दैट मीन्स उसकी बॉडी कैसी होनी चाहिए, थोड़ी सी चिपचिपी होनी चाहिए और नमीदार होनी चाहिए। तो हमारी बॉडी ना तो चिपचिपी है ना नमीदार है, ठीक है। हमारी बॉडी हमारे सांस लेने की का दी है, फेफड़ा दिया, ठीक है, यहाँ होते फेफड़े यहाँ, ठीक है। जब कपाल भारती करते हो ये फैलता है, है ना, ये नहीं फैलता है, यहाँ मत बताया करो फेफड़े यहाँ का, फेफड़े दर्द कर रहे हैं, फेफड़े यहाँ होते हैं, कहीं का भी किधर भी खिसका दो, फेफड़ा नीचा कर दो, किडनी ऊपर ले लेना, गले में ले लेना किडनी, ठीक है। तो इनमें से नमीदार त्वचा किसकी होगी, केचुए की होगी, तो केचुआ ही आपका क्यूटेनियस रेस्पिरेशन को परफॉर्म करेगा। इस तरह के रेस्पिरेशन को हम बोलते हैं क्या, क्यूटेनियस, ठीक है, त्वचीय श्वसन। चलिए तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर उमा शुक्ला कुट जाएगी, ह्यूमन कब से क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करने लगा, गजब। चलिए, आहार नाल में अंगों द्वारा स्रावित कौन सा रस वसा के पाचन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? अग्नाशयी रस और लाल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और बलगम, पित्त रस और अग्नाशयी रस, लार और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। Which juice secreted by the organ in the alimentary canal plays an important role in the digestion of fat? Pancreatic juice, saliva, hydrochloric acid, mucus, bile juice, pancreatic juice या सलाइवा और हाइड्रोक्लोरिक एसिड। स्नेक नहीं बेटा, रंजना वर्मा, सांप नहीं लेता है त्वचा से सांस, रेप्टाइल है, रेप्टाइल पे भी फेफड़े होते हैं, ठीक है। एम्फीबियन उभयचरों पे जब पानी में रहते तब सांस लेते किससे, स्किन से। जमीन पर फेफड़ों, फेफड़ों से। सारी बर्ड्स फेफड़े, सारे स्तनपायी फेफड़े, ठीक है। कुछ भी मत लगाओ, सांप लेता है। सर आप मेरे कमेंट नहीं पढ़ रहे हैं, अंकिता जायसवाल बोलती हुई। चलिए, तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर होगा, देखिए आपके आहार नाल में, ठीक है, हमको क्या करना है, वसा का पाचन करना है। तो वसा का पाचन करना है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसके ऊपर पित्त रस गिराना पड़ेगा। पित्त रस जैसे ही गिरेगा ये सारी वसा ऐसी छोटी छोटी बूंदों में टूटेगी। इन छोटी छोटी बूंदों को हम बोलेंगे क्या, पायसीकृत वसा।
और इस प्रक्रिया को हम बोलेंगे वसा का पायसीकरण, जो कि आपका बाइल जूस ने किया, ठीक है। और इस पायसीकृत वसा पे फिर अग्नाशयी अमाइलेज, ओ सॉरी, अग्नाशयी लाइपेस काम करेगा, अग्नाशयी रस का अग्नाशयी लाइपेस काम करेगा, ठीक है। और लाइपेस से ये आपकी, ठीक है, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में चेंज हो जाएगी। तो answer to this question will be C, C will be the right answer. So सांप के दिल होते, बिल्कुल होते, जब सांप का बिल होता है तो सांप का दिल तो होगा ही होगा, है? रेप्टाइल है ना बेटा, reptile incomplete four chambered heart होते हैं। चलो, निम्नलिखित में से किस जलीय जंतु में गलफड़े या फिर हिंदी में इसको क्लोम भी बोलते हैं, ठीक है। तो मछली जल की रानी है, मछली जल की रानी है, मुझे पका के खानी है, नहीं ऐसा कुछ नहीं। जीवन उसका पानी है, जीवन उसका पानी है, हाथ लगाओ डर जाएगी, हाथ लगाओ डर जाएगी, बाहर निकालो चटक जाएगी, बाहर निकालो चटक जाएगी, चटक जाएगी। Reason is because these gills, क्लोम या गलफड़े, are not specialized to breathe outside the water. तो कौन सा वो चीज है जिसके अंदर आपका गलफड़े नहीं होंगे? तो answer to this question will be, इस प्रश्न का उत्तर जो होगा दैट इज ब्लू व्हेल या फिर वेल। वेल आपकी क्या है, एक स्तनपायी जीव है, और सारे स्तनपायी किससे सांस लेते हैं? फेफड़े से। अभी समझाया था, गांजा पिए हो फिर भी सही नहीं बता पा रहे। सर व्रत वाले दिन अनियन क्यों नहीं खाते? भैया कल की क्लास में बताया था, एफ्रोडीजियाक होता है, सेक्सुअल अराउजमेंट लाएगा, ठीक है। तो या तो चुपचाप से व्रत कर लो, देवी देवता पूछ लो, या फिर उधर वाली फीलिंग में चले जाओ, ठीक है, इसलिए नहीं खाए जाते। इसी चीज को तामसिक प्रवृत्ति बोल दी गई। चलो, तो answer to this question will be that is D. Sir ji आप मुझसे गुस्सा नहीं हो, गुस्सा सतिंदर अभी देखा तुम्हारा कमेंट। निम्नलिखित में से कौन सा अंग प्रोकैरियोटिक कोशिका में समानता दर्शाता है? तो कौन से वो कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिका के समीप माने जाते? केवल माइटोकॉन्ड्रिया, केवल क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं? सर जी मैं पुणे आ गया, चाय पीने गया था, क्या बात है। नहीं भैया नहीं है गुस्सा, तुमसे गुस्सा होके हम कहाँ जाएंगे, जीवन खराब करना है हमें अपना। सर आप तो कमेंट की रिप्लाई नहीं दे रहे हैं। सर जमशेद खान, कौन से कमेंट के भैया?
चलिए very good, answer to this question will be, इस प्रश्न का जो उत्तर है दैट इज आपका माइटोकॉन्ड्रिया और क्लोरोप्लास्ट, ये दोनों ही आपके क्या है, असीम केंद्रक कोशिका के समीप माने जाते हैं। एक्चुअली में जब उत्पत्ति हो रही थी तो कुछ साइंटिस्ट ऐसा मानते हैं कि क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया कभी कुछ जीवाणु रहे होंगे, कुछ बैक्टीरिया रहे होंगे। क्यों? क्योंकि जैसा बैक्टीरिया के अंदर सेवेंटी एस राइबोसोम मिलता है, इन दोनों के भीतर भी राइबोसोम क्या होते हैं, सेवेंटी एस होते हैं, जबकि हमारी कोशिका के भीतर, ठीक है, जो राइबोसोम होते हैं वो एट्टी एस होता है। और जैसा आपका बैक्टीरिया का डीएनए सर्कुलर होता है, वैसे इनके अंदर जो डीएनए मिलते हैं वो भी सर्कुलर मिलते हैं। तो ऐसा मानते हैं कुछ साइंटिस्ट कि ये दोनों कभी जीवाणु रहे होंगे, बैक्टीरिया रहे होंगे, इसलिए इसको प्रोकैरियोटिक कोशिका के समीप माना जाता है। तो answer to this question will be C. Next thing is, जूतों के तलवों को क्यों फैलाया जाता है? जूतों को अधिक सुरक्षा देने के लिए, घर्षण कम करने के लिए, घर्षण बढ़ाने के लिए, जूतों की लाइफ बढ़ाने के लिए। बताइए प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में अंतर क्या है भैया? ये समझ ले, जे नई पल्सर है, नई पल्सर पुरानी पल्सर, पुरानी पल्सर का इंजन डेढ़ सौ सीसी, नई पल्सर का इंजन चार सौ सीसी। पुरानी पल्सर में ग्राफिक्स नहीं आते थे, यहां आते थे, ठीक है। यहां सेल्फ स्टार्ट नहीं होता था, यहां होता था। अब इसी को अगर अपन कोशिका में ले ले तो पुरानी कोशिकाओं में सत्तर एस राइबोसोम मिलता है, यहां अस्सी एस मिलता है। यहां कोशिका से घिरे अंग, झिल्ली से घिरे अंग नहीं होते। ग्राफिक्स यहां किससे बात कर रहे हैं? झिल्ली से, झिल्ली नहीं होती, ठीक है। मतलब आपकी जो किसी भी कोशिका के ऊपर झिल्ली होनी चाहिए, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन नहीं होती, यहां होती है, ठीक है। यहां माइटोकॉन्ड्रिया वगैरह नहीं मिलते थे, यहां मिलता है। चलिए, तो आपके जो जूता होता है, जूता, ठीक है, आपने देखा होगा जूता जब नीचे सोल देखते हो तो ऐसे खड्डा फड्डा कर दिया जाता है, ठीक है। ये क्यों किया जाता है? ताकि आपका घर्षण बढ़ सके, फ्रिक्शन क्या हो सके, इंड्यूस हो सके, मतलब फ्रिक्शन ज्यादा मिल सके। जब आप सरफेस पे चल रहे हो ऐसे ऐसे, ठीक है, यो यो चल रहे हो, यो के आय है शर्मा गई का, फोन काट दी मम्मी आ गई का, तो ये फ्रिक्शन बना के रखे, इसलिए आपका ऐसा किया जाता है। ये नहीं किया जाए, बिल्कुल स्लिपरी दे दिया जाए, ठीक है, तो थोड़ा सा अगर स्मूथ सरफेस आ गई, ओह सर मैया, ठीक है, हड्डी टूटती गिरेगी, ठीक है, चढ़ रहे होगे माउंट एवरेस्ट से, वहीं से फिसलते हुए टेढ़े आ जाओगे। तो answer to this question will be C, C, C will be the right answer. चलो।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गैस अपचयन प्रक्रिया में अपचित होती है? ऑक्सीकर, ऑक्सीजन, हीलियम, कार्बन, हाइड्रोजन। टेट का रिजल्ट आने की क्या संभावना है बेटा? 20 तारीख तक सुनने में आ रहा है। कॉन्ग्रेचुलेशन नॉर्मन अहमद। तो बताइए निम्न में से कौन सी गैस उपचयन अपचयन प्रक्रिया में अपचित होती है? ऑक्सीजन, हीलियम, कार्बन या फिर हाइड्रोजन। चलिए तो answer to this question will be which of the following gas is reduced in the reduction process. ठीक है, तो रिड्यूस क्या होगी? वेरी गुड, ठीक है, तो रिडक्शन किसका होगा? हाइड्रोजन का होगा। अरे रिडक्शन की प्रोसेस है, हाइड्रोजन रिड्यूस होगा। तो answer to this question will be D. SO2 gas का रंग सल्फर डाइऑक्साइड गैस का रंग, ठीक है, कैसा होता है? नीला होता है, धूसर होता है, बेरंग होता है या भूरा होता है? तो सल्फर डाइऑक्साइड जो गैस होती है वो किस रंग की होती है? सर नाच के दिखाओ, पेटीएम में पहले बीस हजार रुपये पहुंचा तब नाचू, ऐसा काहे नाचू, फ्री का नाच थोड़ी। रिडक्शन क्या है? एक प्रक्रिया होती है जिसमें आपका गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीकरण होता है। जिन रिएक्शन में ऑक्सीजन ऐड होती है वो ऑक्सीकरण होती है, जिन रिएक्शन में हाइड्रोजन ऐड होती है उसको आपका रिडक्शन बोलते हैं, अपचयन बोलते हैं। ठीक है, तो आपकी बेसिकली सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, कैसे रंग की है बेटा? गैस है, बेरंग है, दिख रही है तुम्हें सल्फर डाइऑक्साइड हवा में तो है, ऐसे तो नहीं घूमते ना मार्केट में, वो देखो, वो देख रहा बिट्टू, वो रही सल्फर डाइऑक्साइड, और वो रहा नियॉन, और वो रहा कार्बन डाइऑक्साइड, दिख रही है। तो बेटा कलरलेस गैस है, कहा है बैजू बावरा बन के घूम रहे हो। तो answer to this question will be C. हृदय से ऑक्सीजन युक्त रक्त को शरीर के अन्य भागों में ले जाने वाली शिराओं का नाम बताइए। गुर्दा, धमनिया, ए और बी दोनों, या फिर इनमें से कोई नहीं। मैं मर जाऊं, काय को मर रही है?
तो हृदय से आपके बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन तक रक्त ले जाने वाली जो आपकी वाहिनियां होती है, इनको हम बोलते हैं आर्टरीज, ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं, धमनियां बोलते हैं। और अंगों से हृदय तक लाने वाली को, अंगों से हृदय तक लाने वाली को, ठीक है, हम शिरा बोलते हैं। और इनके बीच की केशिका बोली जाती है, कैपिलरीज बोली जाती है। जैसे कि एक आदमी होती है, एक औरत होता है, एक का होता है बीच का, वैसे एक धमनी है, एक शिरा, इन दोनों के बीच का क्या है, केशिका, ठीक है। चलो, तो answer to this question will be B. Alcohol का रासायनिक सूत्र क्या है? ए बी सी डी। आपके सामने चार सूत्र लिखे हैं, C two H five O H, C two H five, C two H five, C double O H या सी टू एच फाइव ओ। तो अल्कोहल का रासायनिक सूत्र क्या है? नहीं भैया, मेरी शादी मत करवा, लड़की यूपी पुलिस में, हम पुलिस वाले से तो वैसे ही शादी ना करें। अगर हमें बंद कर दिया तो तुम्हारी क्लास कौन लेगा? हाँ, हाइड्रोजन पे एक्चुअली में एक ही प्रोटॉन एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो पॉजिटिवली चार्ज रहता पार्टिकल। चलिए वेरी गुड। तो जिसके भी एंड में OH आता है, ये ग्रुप ही फंक्शनल ग्रुप क्या है, अल्कोहल। और ये आपका किसका फॉर्मूला है, इथाइल अल्कोहल। इथाइल अल्कोहल आपकी जो कमर्शियली मिल रही थी कि होती है क्या, दारू। हर समस्या का हल अल्कोहल, हर समस्या का हल अल्कोहल, इसका फॉर्मूला है ये, ठीक है। एक और होती है जिससे आपकी आंखों की रोशनी चली जाती है और आप कभी कभार आप चटक जाते हो, उसको अपन बोलते हैं मिथाइल अल्कोहल। ये होती है देसी का, ठीक है, ये जिंगारो पिंगारो संतरा खंबा, ठीक है, ऐसे नाम से मिलती है। तो answer to this question will be A, A will be the right answer. Next thing is x-ray की खोज किसने करी थी? मैक्सवेल, विलियम विली, विल्हेम रॉन्टेजन है ये, रेंटेजन, रॉन्टेजन, ठीक है, फेराडे या फिर हर्ट्स ने, हेटर्स लिखा है, हर्ट्स ने, हर्ट्स।
ठीक है, तो विलियम रॉन्टेजन ने, वेरी गुड, विलियम रॉन्टेजन ने, ठीक है, आपकी करी थी एक्सरे की खोज। ठीक है, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बताएंगे कौन सी सन में, ठीक है, the year in which x-ray were discovered. कौन सी धातु एक बड़े शहर की हवा में प्रदूषित नहीं, which metal pollute the air of a big city, कौन सी धातु एक बड़े शहर की हवा में देखने को मिलती है, देखने को मिलती है, तांबा, क्रोमियम, सीसा, कैडमियम, देखने को मिलती है, देखने को मिलती है। ठीक है, तो एयर में कौन सा पॉल्यूटेंट इनमें से मिलेगा? कॉपर मिलेगा, क्रोमियम मिलेगा, सीसा मिलेगा या कैडमियम मिलेगा? बताए आपकी वायु में कौन सा देखने को मिलेगा? ठीक है, तो वेरी गुड। आप जब भी पेट्रोल इस पंप पे जाते हो तब आप वहां पे देखते हो सीसा सहित पेट्रोल, और एक पिंक कलर का डिब्बा होता है जिसपे N ninety five, N hundred, N ninety eight, ठीक है, एक्स्ट्रा प्रीमियम ऐसे करके होते हैं। ठीक है, एक होता है सीसा रहित पेट्रोल, ये थोड़े महंगे आते हैं, ये सस्ता आता है, ये लेडेड पेट्रोल होता है और ये मिलता है यहां से सीसा, और ये सीसा can be a carcinogen, cancer causing agent. निम्नलिखित में से कौन सा भारत का मरुस्थल नहीं है? कच्छ का रण, थार का मरुस्थल, सिंधु घाटी का मरुस्थल या स्पीति घाटी का ठंडा मरुस्थल। तो कौन सा आपका भारत का मरुस्थल नहीं है? सर जी निंदिया आ रही है, बस सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद जाओ सो नचो। <laughs> होली में बकरा कटवा दे क्या? कहंदी हुंदी सी कल बकरा बना दे, चिकन नी पसंद मैनू बकरा ही खिलांदे, जे तुम मेरे हाथ का बकरा खाएगी तब चिकन का टेस्ट तेनू पता पड़ेगा। चलिए, answer to this question will be Sindhu घाटी मरुस्थल आपका भारत में नहीं आता, ये अब पाकिस्तान प्रांत में जाता है। अब स्पीति वैली नहीं देखी तुमने? लद्दाख में स्पीति वैली, नालायक हो, बहुत सारे लोग घूमने जाते हैं यहाँ पे। ठीक है, वो जो सीन नहीं देखा तुमने, वो फुनसुक वांगडू कौन सी मूवी थी वो थ्री इडियट्स की, जो आखिरी का सीन था वो स्पीति वैली का था। नेक्स्ट थिंग is, साल का सबसे लंबा दिन कौन सा होता है? 21 मई, 21 जून, 23 दिसंबर या 25 दिसंबर? तो साल का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है?
वेरी गुड, ठीक है। तो आपका साल का सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है, लॉन्गेस्ट डे, दैट इज आपका ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून, ठीक है। तो ये थी आपकी आज की क्लास, ठीक है। बाकी हम मिलेंगे मंडे को, ठीक है। आपकी उस दिन नौ बजे भी क्लास रहेगी और दस बजे भी क्लास रहेगी। बाकी कल आपका, ठीक है, DSSSB/Super TET वाले स्टूडेंट भी ले सकते हो, उनके लेवल का भी रहेगा, से रिलेटेड दस घंटे की लगातार मैराथन है, जिसमें आपकी सुबह बारह बजे से, मतलब दोपहर बारह बजे से चालू होगी, ठीक है। तो दस घंटे की आपकी लगातार मैराथन है, ठीक है। तो उसे ज्वाइन करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं फिर, till then have a nice day, bye bye, good night, good day, take care.